पंजाबी अकाडमी चैनल वेच आप सब्दा एक वार फिर तों स्वागत है नविया वीडियोस प्रापत करन लई साधे चैनल नूं सब्सक्राइब करो ते नाल ही बेल आइकन दे बटन नूं दबाओ अगर वीडियो अच्छी लगे ता लाइक शियर जुरूर करो आज जसी क्लास 10 दे पोल्स्टार सेंपल पेपर पंजाबी पेपर ए करांगे पोल्स्टार सेंपल पेपर पहला क्लास 10 विशा पंजाबी ए टाइम अलाउड तिन कंटे माक्स 65 पैर्ट नंबर सब्तों पहला सुन्दर लखाई दे पांजंक इसलिए बच्यों मैं तोंनों रिक्वेस्ट कर दी हां कि तुसी पेपर बहुत सोने सोने टांगना लिखना है पेपर विच कटिंग बिल्कुल ने करनी इसलिए तोंनों सुन्दर लखाई दे पांचंक जरूर मिलनगे दूसरा फ़स्तोंनिस्ट प्रेशन एक होर नमासाल दे काड दे दो दे किसे एक पात्तरदा ना लिखो बनता जा तारो गुरु अंगर देव जी किस काफता रणा समंदित हन गुर्मत काफता रणा चंडी दी वार्दी रचना किस ने की ती शिरुगुरू गोबिन सिंग जी ने की कर इट्टा जा वट्या दे बने कोठे नू केंदे हन नहीं रबाब मुगोंदा विर्तान लेक दा लेखक कौन है ग्यानी गुर्दित सिंग बागी दी ती कहानी किस कहानी का दी लिखी होई है गुर्मुक सिंग मुसाफिर कुल्फी कहानी दे किसे एक पातर दा ना लिखो काका जा कहानी कर जा शाहन दा मुंडा बल्वंत गारगी दी केड़ी कांगी वनगी विच दर्ज है बेटाई कोश्चन त्यान अब देखो बल्वंत गारगी दी केड़ी कांगी मतलब तुसी कांगी दा नाम दसना केड़ी कांगी वनगी विच दर्ज है पूस्तो फूछ विच केडि कांगी दर्ज है उत्तर है बमकेस समुन्दरो पारी कांगी उनसार बल्लवानत टिलो हर देव दा की लगदा सी उत्तर दोस्त एक होर नमासाल कार्ड तिन दा की ना है उत्तर शाम अगध नो कोश्यनान दा एक होर नमासाल काड स्वेर्दा की नासी पहला दूसरा काड की या दुपहर तीसरा काड की या शाह हेट लिके काफ टोटिया विचो किसे एक दी परसंग स्यत व्याख्या करो ये थो नू बेटा पंजमाक से आने ने परसंग एक आफ टोटा शाह हुसेन दी रची हो एक काफी है जो की साहित माला पुस्तक विच साह जिनादे वल सिरले खेट दर्ज है इस काफी विच शाह हुसेन ने ए अंकित कीता है कि जिनावते रबदी मेहर होंदी है उन्नानू किसे दा कोई गम, डर जाँ, पै नहीं होंदा ओ हमेशा बेपरवा होंदे हन व्याख्या शाह हुसेन इस तरी रूप विच कहाँदा है कि जिनावल रब आप होंदा है पाग जिनावते प्रमातमादी किरपा होंदी है उन्नानू किसे दा गम, डर जाँ, फिकर नहीं होंदा ओ जीवरूप इस्त्रियां चंगियां हन जिनादे दिल विच रब्बी इश्क दी चिरांतो लगी लगन होन करके ओ रब दे प्रेम दे पासे वल लग दियां हन मैं अपने सिर उपर रब्बी इश्क दी टोकरी चुक चुक के दर दर ते होका दिन्दी होई उस रब्बे इश्क दा वनज कर रही कुझ डिग दी, कुझ टेंदी, उठदी, बेंदी ते दमलेंदी जिऊंकर तोट सरब्बों आवे फेर उत्ते वल वलेंदी टूंडे कोज शतूर्दा कितवल हर्गिस पालना पैंदी हाशम जगतना क्यूं कर गावे प्रीत सबूरल जयनदी परसंग एक आफ टोटा साहित माला पुस्तक विच दर ज हाशम दी रचना किस्सा ससी पुन्नू विचो लिया गया है इस विच कवी ने मारूथल विच अपने प्रीतम पन्नू दी डाचीदा खुरा लब रही ससी दी दुख परी अवस्ता ब्यान किती है व्याक्या तपदे मारूथल विच ससी कुछ डिंग दी तैंदी ते कुछ उठदी बैंदी होई दम ले लेके जा रही सी इस तरह लगदा सी जिमें किसे नू शिराब दी तोटा गई होवे ओ डिगण मगरों फिर उठदी सी ते अगे चल पैंदी सी ओ लब रही सी कि उसनू किसे पासे पुन्नू दे उठदा खुरा मिल जावे पर उसनू ओ किसे पासे मिल नहीं सी रहा हाशम कहनदा है कि इस तरह जेडे प्रेमी प्यार नू तोड़न मोंदे हन संसार उना दी प्रीत दे किस से गौनदा है इड लिग्यां का वितामा विचो किसे एक कवद्या दा किंधरी पाव लगपगma काली शाया ड़ाद है इश्क दी नम्यों नम्य बहार दा किंधरी पाव शूफी फकीर मजबाद करम कार्थ दोर रेंदा है अते रबनाल प्यार पाके उस्ते इश्क दी नमी बहार दा अनंद मानदा होया उस नाल इकमिक हो जानदा है अगे सत्गु नानक परगटिया पाई गुर्दास जीदा केंद्रिपाव शिर्गु नानक देव जीदा जनम संसार विच पसरे अग्यानता दे हनेरे ते पापा दा नाश हो गया है गुरु जी ने थाथा साचते तरमदा पर चार कीता है ते इस परकार चारे दिशावां आते नोखंड पृत्वी नू तार दिता है गई हेट लिखे लेका विचो किसे 11 सार लगपक 500 शब्दा विच लिखो बेटा तुम आना पांच नमबर चारे लिंक विच जाके वीडियो देख सकते हो कि सार हो थे मैं बहुत चंगे टांगना लिखिया गया है उतो तुसी माह कवी काली दास दा ते पराथना दासार पड़ सकते हो अगे बेटा 6 नमबर हेट लिखे अभी 80 प्रेशना विचो किसे दो दे उत्तर अपनी पाठ पुस्तक देदा आरती लिखो बचपन विच बोली दा खजाना सानू किवे अमीर बना दिन्दा है उत्तर बोली दा खजाना बचपन दे चो गिर्दे तो ही सानू जुड़ना शुरू हो जान्दा है बचपन विच माननो ते चितरे लवत सानू पूल दे नहीं तेहें मोरां दा कम कर दे हान असे एक एक मोहर नू अनेका सिक्या विच वटाओ दे हान ते साड़े खजाने दिया पेटिया चंकन लग पेंदिया हान वड्यानू बच्यां दी से मेरी विच वादा करन वाल विशेश त्यान देना चाहिदा है इस तरह बचपन विच ही बोली दा खजाना सानू अमीर बना सकदा है जिस्विच पईया लवजां रूप मोरां नू पनापना के असी सारा जीवन गुजार सकदे हान चंगे कड़े होई शबद चालू सिक्के वांक साडिया सब फोरी लोडा पूरियां करदे हन अगला कोस्चिन बचा पुराने समय विचपल्वान के में पिंडा उत्ते फते परापत करदे सान उत्तर पुराने समय विचपल्वान टोल वाले नू लैके दिग विजेदा चंडा फाडके चड़दे सान ओ इक पिंड़नू फते करदे ते अगले पिंडू ते चड़ाई करदे उना दे नाल मुडिहर ते कई पठे चामले हुंदे जिस पिंड़ो पुझदे ओथों दे लोकाले उना दा स्वागत करना जरूरी हुंदा फिर ओचंडा गड़ दिन दे कि जेकर कोई ओथे जोर वाला है ता उना नाल कुल लवे कार्म नुख दे निज्जी वलवलया ते शिक्षी रैनी दा केंदर हुंदा है उत्तर एक कथन बिल्कुल सही है कि कार्म नुख दे निज्जी वलवलया ते शक्षी रैनी दा केंदर हुंदा है जित्थे उस्दे आच्रनू बनोन विच समाजिक ते मुलकी आले द्वाले दा प्रवाव कम करदा है उत्थे करदी चारदवारी अते इस्दे अंदर दे हालात वी कट कम नहीं करदे उसदियां रुचियां ते सोबा इस संचे विची टलदे हन कारदे प्यार तो सकने मुनुक कोजे सडियल ते खिजू हुन्दे हन जदगी कारविचला सबंदियां दा प्यार मुनुक विच प्यार हमदर दे निमरता कुरुबानी ते सेवा दे गुन पैदा करदा है अगला कुश्चिन अर्दास कदों ते क्यूं किती जान्दी है उत्तर बंदेली अर्दास इक जरूरी वस्तू है जिंदगी विच कई मौके जेहे होंदे हन जदो वड़े तो वड़े राट आदमी लेवी अर्दास तो बिना कोई राण नहीं रह जान्दा अर्दास जिंदगी विच हर संसारिक मौके उपर जनम वेले, मरन वेले, व्या वेले, रोग वेले, जंग वेले, मुश्किल समे कार्ज दी सिद्धी लई किती जान्दी है इस नाल मनुक चड़ दी कला विच रहन्दा है अगे बेटा हेड लिए कहाणिया विचो किसे एक कहाणी दा सार लाग पक, देड़ सो शब्दा विच लिखो एक पर काट तो ना अजीत कोर दोसरा, मढ़िया तो दूर रगबीर टंड बेटा ये दा भी तुसी वीडियो विच जाके तुसी देख सकते हो अगे कहाणिया देता आरते पुच्छे गे हेड लिके प्रेशना विचो किसे दो दे उत्तर लिखो बेटा सरफ मैं ओही रिविजन करवा रही हैं जो जल्दी हो रही है क्योंकि सार्व गेरा तो नो अंदेहन सिर्फ कोश्चन दिया आपा जल्दी जल्दी रिविजन कर रहे हैं बांबनो माता दीना किस गलो एर्खा सी उत्तर बांबनो माता दीना एर्खा नहीं सगो गुसा ते नफरत सी क्योंकि ओ उस दे रातव विच्चो चोरी करदा सी ते उस तो उस दा हाख खोंदा जा रहा सी उसम इस गलना एर्खा जरूर सी कि माता दीन दे वितकरे कारण महाराज दे शिकार खेड़न लई जान समें उस दी था किसे होर हाथी नो मिल गई सी कुलफी वाली दा होका सुनके लेख की सोचन लगा ओ सोच रहा सी कि उस दी तनखाता मिनने दे पहले 15 दिना विच ही उड़ पुट जान दी है उपियसे दी तंगी नुँ हवालादी तंगी तोवी प्याड़ी उनपव कर रहा सी अमरीक सिंह नुँ अपने कार्दयानाल किस गल्धा, इतराज सी की उन्हा उस्तो अपने प्योध वारा कीतियां बहुत सार्यां मारियां गल्ला लुका के रखियां सन अगला कुश्यन हेट लिके पातरा विचो किसे एक दा पातर चरित्रन लगपक 125 शब्दा विच लिखो मेटा मरसी ते वजीरा है एवी बेटा में जड़े पातर ने वो सारे अपने वीडियो विच पाई होई हैं तेंथ क्लास दिया तुसी उत्थे जाके देख सकते हो अगर बेटा में एवी बढ़ा लगी ता तुड़े जड़े वीडियो बहुत लंबी हो जानी है अगे बेटा हेट लिके वारता लापा विच्चो किसे एक वारता लाप दे प्रेशन दे उत्तर लिखो मेंनू पहला ही शक्सी ओ मेरे नल अखा नहीं मेल सकन गे ओना दी शिराफत दा चुंगल माटा पाट जो जाना होया ते फिर मैं भी पाणी रिटक के की लेना नीटू बारे तुसी पुछ लेना ओ चोली पांदे ने जान नहीं ए शबद किसने किसनू कदों कहे ए शबद शरंजीत ने बल्देव टिलो नू ओदों कहे जदों ओ दस्दा है कि बाजवा दे इंगलेंट ओन बारे सुन के किनना गुसे विच सी शरंजीत नूँ बाजवे ते की शक्सी? उत्तर शरंजीत नूँ शक्सी की उसदा पती बाजवा उसनू देख के गुसे विच आ जावेगा ते उसनू मारन तक चला जावेगा अगला कोश्चन ए किसे कांगी विच आ संग्मन अगली वारत लाप नई तूप लेख ए विच रह रहा हैं अशोकते अकबर वांगलो का दे दिलानू जित नाल राजदिया निहा पक्षिया हुं दिया है सिख मराठे, राजपूत, संत, सादू, शीया, सूफी, कुल हिंदू जाती तेरी हकूमतों दुखी है ये बेटा वार्ता लाप है, ये दे कोश्चन देखो ये शबद किसने किसनू कदों कहे ये वाक अवाजने ओरंग जेबनू कहे अशोक्ते अक्वर ने अपने राजदिया निहां किमे पकियां कितियां सान उत्तर, लोकां दे दिल जित के औरंग जेब दी हकूमत तों दुखी केडे लोकां दा जिकर किता गया है सिख, मराठे, राजपूत, संत, सादू, शीया, सूफी, कुल हिंदू जाती अगे बेटा, नावल एक हो, नमा साल दे अदा आरते हेड लेके पातरां विचो, किसे एक पातर दाच रितर लगपक डेड़ सो शब्दा विच लेको अब तोनों बेटा आना पांच नंबर दा, फुमन ते तारो बेटा, यह भी मैं चंगे तरीक के अनल अपने वीडियो विच पाएने, तुसी अपने नावल दी वीडियो विच जाके देख सकते हो इसला मैं आस कर दी हैं बेटा थो नुजड़ा है, पहला पेपरा चंगी तरह समझ लग चुक्या होवेगा हुन आपा दूसरा पेपर स्टार्ट कर दे हैं हां जी बेटा, पोल स्टार सेंपल पेपर दो परचे यह अनसल्ड़ पेपर सीगे, मैं तनो तायों सॉल्व करवा रहे हैं पहला सुन्दर लखाई दे पांजग, जो कि तो नुझा पहला भी दस्या भी लखाई सुन्दर करनी है, अगे वस्तो निश्टप्रेशन जीनत उन निशा औरंग जेबदी की लग दी सी बेटी नाय के कांगी देके से एक पातरदा ना लिखो, पुतर जाँ पिता, पुतर नमकी सी सुकदेव सिंग एक होर नमासाल नावल किस्ती रचना है, नरंजन तस्नीम जिलियाँ वाले बाग विच शहीदा दाखून किस दिन डुल्ला सी, उत्तर वसाकी वाले दिन पमणगुरू पानी पिता कविता किस दी रचना है, शिरेगुरु नानक देव जी गुरु अंगरदाश जी गुरु अरजन देव जी जांग दा हाल कविता विच केड़ी था दा जिकर है, जमरोद दी, पिशा वर दी, लाहोर दी, फेरू शहर दी अगला कोस्चेँ कर कियकवों दे सन कुक के कुल्फी कहानी दा लेकर कौन है प्रिंसिपल सुजान सिंग वीरा वाली किशन सिंग दी की लग दी है उत्तर पैन अगे बच्चो प्रित संपूरन जयन दी बेटे इटेड़ा पैला तुनू पूर्स्टार दा पैला सेंपल पेपर करवाया इपरसंग हो दे विच वियासे इंपोर्टड है इसले तुसी बहुत त्या नालेनू पिछो सोलेना मा ताकि पेपर विच आवे ता साहित माला पुस्तक विच दर्ज श्री गुरु गोबिन सिंग जी दी रचना चंडी दी वार विचों ले आ गया है इस वार विच गुरु गोबिन सिंग जी ने दुर्गा देवी दी अगवाई विच लड़दे देवत्या दे राक्षानाल होई मिथ्यासक युद्धा वर्नन कीता है इना सत्रा विच गुरु जी ने राक्षान दी बहाद्री नू चिता रहा है बेटे इत्थे में इदसना चौनी आ कि ये वी जड़ा पैरावा बहुत इंपोर्टेटा पेपर विच आ सकदा थो नू इवी त्याना तुसी याद करना लिखके भी देख लैना जिना बच्चे नो थोड़ी पज़ाबी लिख में विच प्रॉब्लम अन्दी है व्या किया जंग दे में दान विच लखा नगारे अम्मो समने वज रहे हन गुसे ना परे होई राकश जंग दे में दान विच डटे होई सन ते दुर्गा देवी दा बहादे ना टाकरा कर रहे सन ओ में दान विच चों पिछे नई सन हट रहे सारे राकश सूर में शेरा वां गज रहे सन ते वदवद के दुर्गा देवी उत्ते हमले का रहे सन उसारा जोर लाला के दुर्गा देवी वलतीर छड रहे सन ते उस नू पचाडन दा यतन का रहे सन अगे बटा खेड लेगया कवितामा विच्चो किसे एक कविता दा केंद्री पाव लिखो सबकिछ मेरा तुम शाव सैन केंद्री पाव मनुक दी हस्ती कुछ भी नहीं सोगो जो कुछ है प्रवू आप ही है उस दे अंदर बाहर ते रोम रोम विच वस्ता है उस दे श्रीरदा ताना बाना ओ आप ही है अगे चंडी दी बार गुर्गोवी सिंग जीदा केंद्री पाव दुर्गा देवी ते राक्षा दी प्यानक लडाई विच पहला दुर्गा देवी हत्तों मैखा सुर अते फिर शूप ते निशूप मारे जान दे यन राक्षा उपर जित प्रापत करके दुर्गा ने देवत्या दे राजे इंदर दा राजबिशे किता अगे बेटा खेड लेके लेखा विचो किसे एक दा सार लाग पक डेड़ सो शब्दा विच लिखो रवाम गौन दा बिर्तान ते महा कवी कालिदस बेटा पिशले पे परच्वी आपा महा कवी कालिदस दा नाम लेया सी एदा मतले बहुत इंपोर्टेट है इनुवी तुसी त्यानल पढ़ लाना है अगे कोश्चन खेड लेके प्रेशना विचो किसे दो प्रेशना दे उत्तर आपनी पाठ पुस्चिक दे दारते लिखो बिक्रमी समत कदों आते केड़े पाठ्षा दे नातों शुरू होया हुने भी कोश्चन देखो बेटा ये मा कवी कालिदस दे लेक विचो लिया गया कोश्चना इदा अंसर है बिक्रमी समत पहले सदी इस वी तों पंजा साल पहला हुए उजेन दे बाशा बिक्रमा जी दे नातों शुरू होया है नेक्स कोश्चन लोग पलवाना दा सतिकार के में कर दे सन उत्तर लोग पलवाना दे स्वागत लई उनना नू क्योई कठा करके दिन्दे सन ते गुड ते कपड़यां दे थाना दिया पंडा बन दिन्दे सन नगदी भी पीरा फकीरा वांग चड़ाई जान दी सी करदे प्यार तो ही समाज अते देश्ता प्यार पैदा हुंदा इस कठन दी व्याख्या करो उत्तर अगला कुश्चन महराजा रंजी सिंग ने कैदी दी सजा माफ क्यों कर दिती सी क्योंकि महराजा रंजी सिंग ने वाहुगुर्दा इस गलों शुक्राना करन लेई कि उसने उना दियर्दा सुन के उनानू सेत बक्षी है राजा त्यान सिंग दी सला मन के कैदी दी सजा माफ कर दिती सी हेट लिखे कहाणियां विचों किसे एक कहाणी दा सार लिखो एक पर कट तो ना बेटा एवी पिछले एपेपर विचा चुकी है इसलिए एवी बहुत इंपोर्टेड है इसनों विचंगी तर तुसी सार याद कर लेना है अंग संग अगे अठ नमबर हेट लिखे अभी आसी प्रेशना विचों किसे दो दे उत्तर संखेप विच लिखो कुश्चन पिता दे जेल जानते लाज ने अपनी पुवा वीरा वाली नू की कहा उत्तर पिता दे जेल जानते लाज ने वीरावाली नू कहा कि बुखार्तो राजी हो के वी ओ भी पिता जी को जेल चली जावेगी उसने कहा कि अपने मुल्क वास्ते जेल जाना कोई माड़ी गल नहीं है एस उनके जो दो पुवा ने कहा कि उस दी उमर जे बारा साला दी वी नहीं ता उसने पिता किशन सिंग नू कहा कि यो पुवा जी नू दसन की गुरू जी दे सैब जादया दी उमर किनी सी ओ ता इस उमर विछ शहीद भी हो गए सन ता कि यो हो भी जेल नहीं जा सक दी टे दोर मंगवाई फिर दोहा ने रल के तलामा पाईआ ते चोख परत के पतंग तयार कर लई फिर उसने मुंडेनू दोर फडाके अपना पतंग दोहा हत्था द्या अंगला नल फड़के हवा विच हुलार दे के छड़ दिती इस हुलार नाल ही ओ बिहोश होके ढिग पया त इस तरह रिशीद ने गवांडी मुंडे नार अपनी पतां को डोंदी रीच पूरी किती। दुकान चलोंदी हन उसदा श्रीरक रूबरंग अपनी मादे मुकाबले कनक्च कंगियारी वर्गा सी। आप ही लोना है। वेल लै बैठे। अगे बेटा हेड लिखे पात्रा विचो किसे एक पात्र दाच रितन एक सो पच्चीश अबना विच लिखो। मैं भी पंजाब तो चलन लगया कसम खादी अपनी पर जाई दा सोहाग उनू लेके दे आंगा। समुंद्रों पार दे रिवाजना मरसी दा सोहाग होर बन सकदा है। शरंजीत दा नहीं ते हुन शरंजीत मेरी पर जाई छुटड़ वापस नहीं जावेगी। जेयों गई ता मेरी लाश्तों लंके जावेगी। प्रेशन ए शबद किसे कांगी विचोहन बेटा समुंद्रों पार। इकांगी दे लेखरगदा की नाम है कपूर सिंग कुम्मन। ए शबद किसने किसनू कहे। उत्तर ए शबद सुखदेव बाजवे ने अपने प्रा हरदेव बाजवानू ओदो कहे। जदो हो कहनदा है कि जदो हो इडिया तो इंगलेंड आया सी ते हो मानसिक तोड़ते बहुत तुट चुका होया सी। पर मरसी ने उसनू नमे जिंदगी दिती है। इस करके उस लई जान दे सकदा है पर उसनू चड़ नहीं सकदा। नई तूप लेके विच रहा है अशोक ते अकबर वांग लोकां दे दिलानू जित्तना राजदिया निहां पक्कियां हुंदियां हान। सिख मराठे राजपुद सादू शियां सूफी कुल हिंदू जाती तेरी हकूमत तो दुखी है। बेटा ये भी बहुत अजरी वारतालावा बहुत इंपोर्टन है। ये पिछले पेपर भी आ चुकी है। इसलिए तुसी नों चंगी तरा करके जाना है। इसलिए मैं अंसर सी को पिछे दे चुकी है। इसलिए मैं अगरा कोश्य बढ़ दे हूं। नावल एक हो और नमा साल दे दा आरते हेड ले किया। पात्रा विच्चों किसे एक पात्र दा पात्र चृत्तन करो तारो दे अला ते परवेस। बेटा इना दी वी वीडियो में अपनी चैनल विच पात्र चुकी हैं तो इसे उत्तव जना नो पढ़के याद कर सकते हो। इस तरह मैं आसका दे के तो हुनू दूज़ा पिपर भी चंगी इतना समझ लग चुक्के होग ना पा बेटा तीसरा ते आखिला पिपर करांगे। आज बेटा उन तीसरा पिपर पहला सुन्द लखाई दे पान जंग। अगे वस्तु निस्पेशन इश्क दी नम्यों नमी बहार कविता विच कवि किस्ते वुरुद वाज उठोंदा है मजबी करम कड़ा वुरुद। अगला कोश्चन पूरन दा जनम कित्ते हो या उत्तर स्याल कोट विच। नेक्स को पहला सुन्द लखाई दा कहानीकार कौन है गुर्मोक सिंग मुसाफिर। मान सिंग दा पिंड केडा है चूहटकाना। नाय के कांगी विच पिता किन्ने रूपा विच पेश उन्दा है उत्तर तिन रूपा विच। औरंग जेदी पुत्री दा की नासी उत्तर जीनत उर् अमरिसर विच शहीदा दी यादगार केड़ी है उत्तर जिलया वाला बाग। पारत नो कौन लुटके लागया उत्तर अंग्रेश। हेट लिखे काफ टोट्या विचो किसे एक दीपर संग से अतव्याख्या लिखो। लिखिया पाया कै नानक ए श्रीर परवान हुआ जिन सतकुरसियों चित लाया परसंग। एक आव टोटा अमर्दा जीदी बानी अनंत साही विचों लिया गया है अते ए साहित माला पुस्तग विच ए श्रीरा मेर्या सरले खिट दर्ज है। इस मानी विच गुरु साहीब दस्दे हन की जीव जमदिया ही मापयो आदा प्यार राही माया की एरलेंदी है। सारी उमरो माया दे हत्थां उते ही नचदा रहनदा है ते दुखी हुनदा रहनदा है। जिस मनुख ते प्रमात्मा मेहर करदा है उसनों गुरु पदेश दी प्राप्ती हुनदी है। उस दी मायक पढ़कना दूर हो जानदी है। ओ दुखा तो नविर्ती हुनदी है ते मन विछ हर वेले अनंद बन्या रेंदा है इस पोड़ी विच गुरुजी ने दस्या है कि मनुख़्ी श्रीरी सफल है जेडा सत्गूर नालचितला के सिर्जन हर प्रबुन अपने मन विच विसोंदा है व्याक्या गुरुजी आकदे हन कि हे मेरे श्रीर ये संसार जनम तो लेके तू केड़े फजूल कम करदा है जदो ना तूस संसार विच आया है ता फजूल कम करण विच ही पटक रहा है तेरे करण योग एक विशेश कम सी तू उस प्रबुन अपने हिर्दे विच वसोना जिसने तेरे श्रीर्दी रिचना कीती प्रंतू तू ये कम नहीं किता जित्थे मनुका दे पुर्बले करमा उनसार लिखेया होया सी ओथे गुरुदी किरपा होई है उन्ना दे हिर्दे विच प्रबुदा निवास होया है उन मनुकदा श्रीरी सफल हुंदा है जिन्ना ने सच्चे सत्कूर नौल अपना चित जोड लेया है जांग हिंद पंजाब दा होन लगा दोवे पाथ्षाई फोजा पारिया नी अज होवे सरकार ता मुल पावे जेडिया खाल से ने तेगा मारिया नी कोडे आदमी गोले आनाल उड़न हाती ट्यादे सने अंबारिया नी शा मुहम्मदा एक सरकार बाजो फोजा जित के अंतनू हारिया नी परसंग एक आफ टोटा शाद मुहम्मदी रचना जंग नामा सिंगा ते फरंगिया विचो लिया गया है जो की साहित माला पुस्तक विच जंग दा हर्स लेखिट दर्ज है इस जंग नामे विचकवी ने महाराजा रंजी सिंग दी मौत मगरों सिख दरबार विच फैली बुर्शागर दी अटे अंग्रेज दे सिखाद या लड़ाया दे आंथ सिखादी हार्दा जेकर बड़े ही करमा मयट अगनल कीता है इनना सत्राविच कवे सिखादी फोज सबंदी अपने विचार पर गट करदा है व्याख्या शाह मुहम्मद सिंगा ते अंग्रेज़ा दिया लडायां सबन्दी आपना फैंसला दिन्दा होया कहदा है कि एक हिंद दे पंजाब दा यंग सी अंग्रेजी राज ते सिक राज दुहा बादशाया दिया फोजां बहुत बहुत हो के सिंगानु पारी अनाम दे के उनादी बहादरी दा मुल पौंदा है जांग इन्नी प्यानक से की कोडेते आदमी तो पंदे गोल्यानल उड़दे जा रहे सन हाथी आपने होंदिया सिमेत टैर रहे सन कवी आखदा है की खाल साफ हो जाता जित्या पया सन पर उनादी हार केवल इस कारण होई क्यूंकि अगवाई महाराजा रंजी सिंग वरगे निस्टा मांते बहादरा दे कदरदान व्यक्तियां दे हत्था विच नहीं सी हेट लिगे कवितामा विचो किसे इकदा केंद्री पावलिक हो गगन में था श्री गुर्णानक देव जी एदा केंद्री पाव सारी कुद्रत हर समय सरगुन ते निर्गुन सुरूप वाले प्रबुदी आर्ती उतारंदे अहार विच जुटी होई है जीव प्रबुदे चर्नाना जुड़के उस्ती किर्पा नार प्रापत होई है गुरुदी सिख्यामसार जदो सारे जीवा विच प्रबुदी जोतनु वज्दी अनपव करके उस्ते पाने विच चलदा है ता वो कुद्रत दवारा उतारी जही आरती इस विच शामल हो जन्दी है जमेंदा वटवारा केंद्रिपा प्योदे मरन मगरो जमेंदी वांड समे रांजे दे प्राकाजी ते पंचायत नूँ वड़ी दे के चंगी जमी दे मालक बन गए जिस मगरो रांजे दे शरीक बहुत कुश होए दे उस दिया पाबिया उसनों हर रोज कोई ना कोई बदनामी देन लग गिया अगे बटा सार रवाम गॉंदा बिरतांते मेरे वड़ बड़े रहे है तुसी अंदर वीडियो विच चैनल विच चाके तुसी याद कर सकते हो अगे बटा सिक्स नंबर हेट लिखे प्रेशना विचो किसे दो दे उत्तर अपनी पाठ पुस्तक दे जारते लिखो फ़र्सट कोशचन परसीदी लेकक ऑस्कर वाइडल दे अदास भड़े की विचार हनु उत्तर उना दे विचार उन्सार अदास दा उत्तर मिलना ही नहीं चाहिदा अदास दा उत्तर मिले ताँ अदास नहीं रहांसी सगो हो खतो किताब दा सिलसला बन जान्दी है अगला कोश्चिन अगला कोश्चिन अगला कोश्चिन कहानियां दे दार्ते पुच्चे के हेड लिगे प्रिश्णा विचो के से दो दे उत्तर लिखो पहला कुल्फी कहानी दा लेखक अपने पिता दे समेधी तुलना अपने समेणाल क्यों करदा है लेखक अपने पिता दे समेधी तुलना अपने समेणाल एश पस्ट करणली करदा है कि पहले संसार जंगतों मगरों किस तरह तेजी ना महंगाई वदी पढ़े लिखे लोकां दी तन खाँ जा आमधन जंगतों पहला दे कट पढ़े लिखे जा अनपड लोका नालो कट सी इस तरह लोकां दा गुजारा बड़ा उखा हो गया सी इस तरह दा कारणों समझदा है कि देश दी आते तिकता उत्ते तनुक बेरा दा कबजा हो चुका है अगला कोश्चन पिता दे जेल जानते लाज ने अपनी पूहा वीरा वाली नू की के हैं बेटा ये भी कोश्चन अपा पिछे कर चुके हैं बांबनों माता दी ना इर्खा ने सगो गुसा ते नफरत सी तूकि ओहो रोज उस्ते रात विच्चो चोरी करदा सी ते उस्तो उस्ता हाक खौंदा हुंदा सी उसनों इस गल्दी एर्खा जरूर सी कि माता दी दे वित्करे कारण महाराज दे शिकार खेड़न लही जान समय उस दी था किसे हो राती नू मिल गई सी अगला कोश्चन अमरीक सिंग नू कर दिया नाल किस गल्दा इतरा सी बेटा इवी पेला कोश्चना चुका बहुत इंपोर्टेड है इवी अपा पिछे कार चुके है तुसी उत्थों देख सकते हो अगे हेड लिखे पातना विचो किसे एक पाता दा पाता चरेतर लागपाग 125 शब्दा विच लिखो पुत्तर ते शरंजित कोर दा इना दे बेटा तुसी वीडियो विच जाके देख सकते हो कि किस तरह लिखे गई हन हेड लिखे वार्ता लापा विचो किसे एक नू पढ़नू प्रांत उस्थे हेडा दिते प्रिश्ना दे उत्तर लिखो मिल गई वे पुत्त सिख्या हुन मेरे मगर ए गल ना पादियो एक आंगी किस ती रचना है प्रिंसिपल सांसिंग सेखोंदी अगला कोश्चन ए शबद की सिखांगी विचोहन दूज्जा विया निहाल को नू की सिख्या मिल दी है उत्तर निहाल को नू ए सिख्या मिल दी है कि उस्ती नू बणके अपने कर आई प्राई ती मंजीत नाल ओहू जह सलू की करना चाहिदा है जेहो जेहो प्राय का रविच गई अपनी ती नाल चौंदी है हुन दे एम में पहला वेले दे मैटिक दे ब्राबर है जिस तरह हुन दा रुपईया पहला वेले दे आने दे ब्राबर है ए शबत किसा कांगी विचो हन उत्तर नाइक कांगी विचो अगे बेटा नावल विच तारो दे अला ते बांता इनना विच इंपोर्टर ने इनना विच थो नू आ सकता है अगे बेटा में एही आस कर दिया है कि तो नू सारा पेपर इना तिन पेपर आविचो लाजमी आवेगा तो दे स्कोर हंडर बटा हंडर जानगे तानवाद